कि नमस्कार दोस्तों मैं हूं मन मिंदर और आपका मेरे चैनल अभी स्पीक्स पे बहुत बहुत स्वागत है और देखिया आज तो हद हो गई ट्वीटर ने आई टी मंतरी रवी परसाद का एंडल एक घंडे के लिए ब्लॉक कर दिया और इसकी वज़ा बताईए कि अमेरिका के डिजिटल मिलेनियम कॉपीराइट एक्ट का उलंगन हुआ है हाला कि बाद में ट्वीटर ने चिताब नहीं देते हुए रवी शंकर परसाद का हैंडल फिर से उपन कर दिया खोल दिया रवी परसाद ने इस पर अपना रेक्शन देते हुए कहा कि दोस्तों आज बड़ी अजीब घटना हुई है ट्वीटर ने मेरे अकाउंट को एक घंटे के लिए ब्लॉग कर दिया परसाद ने पहले देसी और यह कहा कि कधित तोर पे अमेरिका के डिश्टल मिलेनियम कॉपीराइट एक्ट का उलंगन हुआ है बाद में उन्होंने मुझे अकाउंट एक्सेस करने की परमिशन दे दी यह भी साफ है कि ट्वीटर के मनमानी मेरे बयानों खास तोर पे टीवी चैनलों पर मेरे इंट्वीव के क्लिप्स और उनको शेयर करने से ट्वीटर तिल मिला गया है यह साफ है कि ट्वीटर इंटर मिडियरी गाइडलेंज का पालन से इंकार क्यों कर रहा है क्यों नहीं वो उसको मानना चाहरा क्योंकि अगर ट्वीटर इसका पालन करता है तो वह किसी के भी अकाउंट तक एक्सेस से मनमाने ढंग से इंकार नहीं कर पाएगा और यह उसके एजन्डे के मताविक नहीं है इसके अलावा पिछले कई साल में किसी भी टीवी चैनल या किसी एंकर ने सोचल मीडिया में शेर किये गए मेरे इंट्रीव के क्लिप के बारे में कभी कॉपी राइट वुलंगन के बारे में कोई शिकायत नहीं की टीटर के इस कदम से यह संकेत मिलता है कि वे फ्री स्पीच के हमायती नहीं है जिसका वो दावा करते हैं वे सिर्फ अपना एजन्डा चलाने में रुची रखते हैं इस धंके के साथ कि जदी उनकी खीचे कई रेखा का पालन नहीं हुआ तो वे आपको अपने प्लैटफॉर क्या फ्राइब पड़ता है उन्हें नए IT नेमों को पूरी तरह से पालन करना होगा और उस पर कोई समझाता नहीं होगा अब यह भी जान लीजे कि डिजिटल मिलेनियम कॉपीडाइट एक्ट क्या है डिजिटल मिलेनियम कॉपीडाइट एक्ट अमेरिका का होने से बचाना है चोरी होने पर अरूपी के खिलाफ कारवाई करने में यह मदद करता है इसके तरह से भी तरह के डिजिटल प्रडेक्ट जैसे ऑडियो वीडियो टेक्स्ट और कंटेंट आते हैं ज्यादातर ब्लॉगिंग लिखने वाले या कंडेट क्रेटर अपने कंट जो उनके उपर कारवाई की गई है जो उनका एक इनटे के लिए अकाउंट ब्लॉग किया गया है वो ऐसे समय में आई है जब केंसरकार और ट्वीटर के बीच में नए आईटी निवों को लेकरके काफी बड़ा भी बात चल रहा है इसे वामले में पिछले अप्ते आईट की पॉलिशी को फॉलो करते हैं जो देश के कानून के अनुसार है इस दलील पर समीधियने अप्तित जदाते हुए कंपनी से तलक लैजे में कहा था कि हमारे यह देश का कानून सबसे बड़ा है आपकी पॉलिशी नहीं तो आज यह जो घटना हुई है यह कोई छोटी घट लेगली ब्लॉक होता है और कोई बड़ी बात नहीं कि आगे चलके किसी और बड़े प्रोफाइल वाले वेक्ति का एकाउंट भी इसी तरीके से ब्लॉक हो सकता है दोस्तों आपको मेरा कंटेंट कैसा लगा आप मुझे मेरे कमेंट बॉक्स में जरूर बताएगा आपनी कि